नमस्कार मैं हूँ आपके संग नित्यम मंत्र यन तंत्रवास्तु के विशेश काजक्रम के साथ महा सिवरात्री पर भगवान सिव को कैसे परसंद करना है आपको कैसे आपकी हर मनोकामना पुर्ण होगी इसी विशेपर आज हम चर्चा करेंगे हम आपको ये बताएंगे कि क्या है पूजा का तरीका कौन से मत्र जब करें कौन से पाठ करें और किस अस्तूतिका आपको पाठ करना है अगर आप इन चीजों को इस महा सिवरात्री पर करते हैं जो उपाय मैं आपको बता रहा हूँ निश्चित रूप से आपकी जिन्द्गी की हर मनोकामना पूर्ण होगी तो हमारे साथ आप बने रहें हम आपको बताएंगे कि महा सिवरात्री पर भगवान सिव को पशन करने के अचुक उपाय हर मनोकामना पूर्ण होगी हम सिधा चलते हैं कि भगवान सिब महा सिब रात्री की पूजा किस तीथी को मनाया जाता है देखिए सिब रात्री कृष्ण पक्ष की चतुरदसी तीथी को मनाते है महा सिब रात्री पर भगवान सिब की पूजा करने की क्या तरीका है इसी बिश्या पर आज हम चर्चा करेंगे जल की पतली धारा आपको अरपित करनी है जब भी आप भगवान सीब को जल अरपित करते हैं तो निश्पित रूपसिए आप ये ध्यान रखें कि जल की धारा धीरे धीरे पतली धारा भगवान सीव को अर्पित करना है इसके साथ साथ बेल पत्र एक बेल पत्र तीन जन्व का पाप नास करता है तथा आपकी सभी मनो कामना को पुर्ण करता है तो भगवान सिब की पूजा में अगर आप कुछ भी अर्पित नहीं करते हैं तो कम से कम आपको बेल पत्र अर्पित करना ही करना है अगर आप बेल पत्र अर्पित नहीं करेंगे तो आपकी पूजा सफल नहीं होगी पूर नहीं होगी इस बात का आप ध्यान रखें आपको निश्टित रूप से भगवान सिब की पूजा में महा सिब रातरी पर बेल पत्र अर्पित करना ही करना है, जो तीन पत्ते वाली बेल पत्र होती है, जिसका जो एस्मूत भाग होता है, जो मुलाइम भाग होता है, वो भगवान सिब के ऊपर आपको अर्पित करना है, अब क् पूजा का तरीका, क्या है पूजा का सिस्टम, ये मैं आपको बताता हूँ, देखिए प्राता काल असनान करने के बाद आप सिप पूजा का संकल पलीजिए इसके साथ साथ आपकी जो मनोकामना है, उसकी भी आप संकल पलीजिए, आप मन-मन बोलिए भगवान सिप से प्रातना कीजिए कि आपकी मनोकामना पुर्ण हो, आपकी धन की समस्या है, या संतान प्राप्ति आपको चाहिए, या आपकी जिन्गी में जो भी समस्या है, उन समस्याओं का आप संकल पलीजिए, और भगवान सिप से प्रार्फना किजे कि आप की जिंद्गी में वो चीज पुर्ण हो उसके बाद आपको सुर्ज देव को जल अर्पित करना है इसके बाद सिबलिंग पर पतली धारा में आप धीरे धीरे जल अर्पित करें फिर पंचो अपचार पूजन करना है यानि एक एक कर आपको भगवान चीज को कोई खास चीज अर्पित करते हैं तो अर्पित करने से पहले भी आपको जल की धारा अर्पित करना है और अर्पित करने के बाद भी आपको जल की धारा भगवान सीब को अर्पित करना है तो जैसे कि आगर आपने दूद भगवान सीब को अर्पित किया ह तो पहले आप क्या करें कि जल की धारा अर्पित करें फिर दूद फिर जल की धारा उसी तरह से सहत, घी, गूर अर्पित करने के बाद भी आपको जल की धारा अर्पित करना है अब जो सबसे महत्पुन बात है कि भगवान शिव महासिवरात्री पर कौन सी मंत्र की आपको जाप करनी है देखिए भगवान शिव का जो नाम है शिव ये भी एक मंत्र है अगर आप शिव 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 ये भी जब करते हैं तो आपकी सारी मनोकामना पुन होगी अच्छा मंत्र माना जाता है अगर आप इस मंत्र का यथा सक्ति जब करेंगे तो निश्टित रूप से आपकी जिन्दगी की जो मनोकामना है वो पुर्ण होगी तो कम से कम महास्वरात्री के अवसर पर इस मंत्र का नमह शीवाय का आप 108 बार जब करें और जादा से जादा आप जितनी बार जब कर सकते हैं उतना बार आप इसका जब करें इसके साथ सा जो तीसरा मंत्र है ओम नमह शीवाय इसको भगवान शीव का मुल मंत्र भी माना जाता है ये मंत्र आपको तब जब करनी है, जब आप किसी दूसरों के लिए पुजा करते हैं, तब आप ओम नमा शिवाय की जब कर सकते हैं इसके साथ साथ दूसरे मंतर है ओम नमो भगवते रुद्राय भगवान सिप के जो गायतरी मंतर है तत्पुरुसाय बिद्महे महादेवाय धीमाही तन्नो रुद्र प्रचोद्यात इसकी भी आप जब कर सकते हैं तो इन में से आप कोई भी मंतर जो आपको अच्छा लगे उ उसमें पहला मंतर है ओम त्रयंबकम यजा महें शुगंधिम पुष्टिवर्धनम और वारुक्वें वंधनान मिर्तुरमोग्छे मामरितात फिर से सुनिए ओम त्रयंबकम यजा महें शुगंधिम पुष्टिवर्धनम और वारुक्वें वंधनान मिर्तुरमोग्छे माम जो दूसरा मंत्र है ओम जुम्शा ओम जुम्शा जो तीसरा मंत्र है ओम जुम्शा माम पाले पाले जो तीसरा मंत्र है ओम हुरूम जुम्शा तरंबक्ये नमहा ओम हुरूम जुम्शा तरंबक्ये नमहा तो ये जितने सारे महा मिरतुजये मंत्र है इसमें से आप कोई भी ए धंक से कर सकते हैं आप उसी मंतर का आप जब करें मंतर जब के साथ साथ अगर भगवान सीब की जो पाठ है अगर उसकी भी आगर आप चाप करते हैं तो जो आपकी मनो कामना है उसकी पूरती बहुत जल्द हो जाएगी लेकिन अगर आप ये कर सकते हैं तो करें अन्य था शिवास्टक है, शिवतांडव अस्तोत्रम है, शिव लिंगास्टकम अस्तोत्रम है, श्रीद्वादस जोतिलिंगम अस्तोत्रम है, शिव सराक्षर अस्तोत्रम है, शिव पारवति अस्तोती भी है, इसका भी पार्थ आप चाहें तो कर सकते हैं, मैं आपको एक पार्थ के बा आपकी पूजा बहुत इफेक्टिव होगा बहुत ही प्रभावसाली होगा अगर आप ये कर सकते हैं तो अगर आप नहीं भी करें तो आप इसकी चिंता ना करें आप नमा सिबाय की जब करें वही आपके लिए काफी होगा तो मैं आपको इसकी पाठ करके सुनाता हूँ, ध्यान से सुनिए, अगर आप कर सकते हैं तो अबस्त करें नागेंदर हराय, तिलोषनाय, भसमांगरागाय, महेश्वराय, नित्याय सुधाय, दिगंबराय, तसमे नकाराय, नमह शिवाय, मन्धाकनी सलिल चंदन चर्थिताय, नंदीश्वर प्रथम नाथ महेश्वराय, मन्दार पुष बहु पुष पुष पुषताय, तसमे वकारा शिवाय गोडी बदनाज में बिंद शुर्जाय दक्षा धुर ना सकाय शरी निलकंठाय ब्रिश्द्वचाय तसमें शिकाराय नमह शिवाय बसिष्ट कुम्बोद भब गोत मार्ज मुनिर्द देवार चित सेखराय चंद्रारक वेश्वान रलोचनाय तसमें वकाराय नमह शिवाय यक सोरूपाय जटाधराय पिना खस्ताय सनातनाय दिव्याय देवाय दिगंबराय तसमें वकाराय नमह शिवाय पंचाक्षरमिदं पुन्याय पठ्षे शिव सनिदो हो शिव लोग मवाबनोती शिवे निर्साहमोदते इस तरह से आप सिप पंचाकस्तो तमका पार्ट कर सकते हैं तो मैंने आज आपको बताया कि भगवान सिप की पूजा की सुरुआत आप कैसे करें कौन सी मंत्र की जाप करें कौन सी पार्ट करें अगर आप इन उपाय को इस महा सिप राती पर करते हैं तो आपकी जिन्दगी की जो भी मनोकामना है वो निश्चित रूप से पुन होगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो किरिप आई से लाइक करें सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी सेयर करें ताकि वो भी इस महा सिप राती का फैदा उठा करके जो मैंने उपाय पताया है अगर उन उपाय को करते हैं तो इनके जिन्दगी में हर मनोकामना पुन होगी आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद